हेलो प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मेरा नाम है वसीम चौहान। बेटा मैं स्वागत करता हूं आपका Blueprint Digital पर। मैं आपको क्लास 10 का साइंस पढ़ा रहा हूं और साइंस में हमने जीव विज्ञान प्रारंभ किया था। जीव विज्ञान में हम चैप्टर पढ़ रहे हैं जैव प्रक्रम। भाग 1 हम कर चुके। भाग 1 में हमने देखा था कि पोषण क्या होता है। मैंने बताया था कि पोषण एक तरीका होता है जिससे कि हम ऊर्जा की प्राप्ति करते हैं या ऐसे पदार्थों की प्राप्ति करते हैं जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं, है ना। आज मैं आपके लिए भाग 2 लेकर आया हूँ इस चैप्टर का। बेटा इस भाग में हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं उनमें से पहला टॉपिक रहेगा विषमपोषी पोषण। मैंने बताया था आपको कि विषमपोषी पोषण क्या होता है कि जब एक जीव दूसरे जीव पर निर्भर करता है अपने भोजन के लिए, ऐसे पोषण को हम बोलते हैं विषमपोषी पोषण। और विषमपोषी पोषण में जो हम आगे टॉपिक मतलब कवर करेंगे उनमें फर्स्ट टॉपिक रहेगा मानव में पोषण। हमारा शरीर है उसमें बहुत सारी अभिक्रियाएं हो रही होती हैं। कुछ अभिक्रियाएं हमारा रासायनिक प्रकृति की होती हैं और कुछ हमारा जैव प्रकृति की होती हैं। तो उन सारी प्रक्रियाओं को करने के लिए हमें कुछ ऊर्जा की आवश्यकता होती है और कुछ अन्य पदार्थों की आवश्यकता होती है। तो सारे पदार्थ जो हमें मिलते हैं, ऊर्जा जो मिलती है वो बेटा हमें कैसे मिलती है? पोषण के द्वारा मिलती है। तो पोषण कैसे कैसे होता है? हम जो खाना खाते हैं पहले उसका पाचन होता है और पाचन के बाद हमारा शरीर उसको अवशोषित करता है और बेटा अवशोषण के बाद स्वांगीकरण होता है, है ना। तो ये सब टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। हम इसको स्टार्ट करें उससे पहले हमें कुछ बेसिक जो एक तरह से कॉमन वर्ड हैं, जो कुछ शब्दावली यूज हुई है इस चैप्टर में, उनके बारे में पढ़ना है। तो बेटा आपको अपना रजिस्टर और पेन साथ में लेकर बैठना है, चीज़ों को बिल्कुल फोकस के साथ नोट करते जाना है। तो आइए शुरू करते हैं भाग सेकंड। तो मैं बता रहा था आपसे कि पहले कुछ शब्दों का यूज मतलब हमें पढ़ना है। पहला शब्द जो रहेगा शर्करा रहेगा। शर्करा क्या होती है, है ना। शर्करा आपने सुना होगा शर्करा के बारे में, इंग्लिश में इसको शुगर कहते हैं। और आपने एक नाम सुना होगा इनका कार्बोहाइड्रेट्स। तो carbohydrate भी एक तरह से शर्करा होती है। तो शर्करा हमारे ऐसे पदार्थ होते हैं जिनसे हमारा शरीर जो है ऊर्जा प्राप्त करता है। हम खाना खाएंगे तो भोजन में जो है कुछ मतलब कई प्रकार की शर्कराएं होती हैं। हम दूध पीते हैं तो दूध में भी कुछ शर्कराएं पाई जाती हैं और इनका उद्देश्य क्या होता है कि इनसे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है बेटा। अब शर्कराएं जो है हमारी हैं वो कुछ प्रकार की होती हैं। पहला प्रकार जो शर्करा का होता है बेटा उसको कहा जाता है मोनोसैकराइड। तो आपको ध्यान से देखना है, ये नाम मैंने लिखा आपके लिए। तो मोनोसैकराइड वो होंगी जो एक ही अणु से मिलकर बनती हैं और इनको हम साधारण शर्करा भी कहते हैं। अगर हम मोनोसैकराइड शर्करा को खा रहे हैं तो हमारा शरीर उनको पचाता नहीं है, है ना। इनको हम डायरेक्ट क्या करते हैं बेटा, एब्जॉर्ब करते हैं या अवशोषित करते हैं। अभी कौन कौन सी होती हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा इसी चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं और अपना भोजन बनाते हैं। उनके भोजन को बोलते हैं ग्लूकोज। तो ग्लूकोज अपना आप में शर्करा है और कैसी है बेटा, वो मोनोसैकराइड है। तो पहली जो इसमें मोनोसैकराइड में आएगी उसको बेटा क्या बोलते हैं हम, उसको कहा जाता है ग्लूकोज कहते हैं। दूसरे प्रकार की जो होती है, आपने देखा भी होगा कि जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें एक प्रकार की शर्करा और मिलती है, ज़्यादातर वो फलों में मिलती है, उसको बोलते हैं फ्रक्टोज, है ना। तो फ्रक्टोज होती है।
और फ्रक्टोज के बाद बेटा जो तीसरी प्रकार की होती है वो दूध में मिलती है और उसको गैलेक्टोज कहा जाता है। तो ये हमने तीन प्रकार की मोनोसैकेराइड शर्करा पढ़ी है। तो ये जो क्वेश्चन है मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपसे कि ये बेसिक नॉलेज रहेगी जो इस टॉपिक को पढ़ने में हमें सहायता करेगी। या एक एग्जाम होता है बेटा NTSC का होता है, स्कॉलरशिप के लिए 10th level पर होता है, तो उसमें यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज ये तीनों शर्कराएं हमारी मोनो वाली होती हैं। ये लास्ट वाली जो है ये हमें दूध में मिलती है। दूध में इसके अलावा एक शर्करा और मिलती है, लेकिन वो हमारा डाइसैकेराइड वाली होती है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि दूध में मिलने वाली साधारण शर्करा का नाम बताइए या दूध में मिलने वाली मोनोसैकेराइड का नाम बताइए, तो उसका आंसर क्या होगा? गैलेक्टोज होगा। अभी आगे पढ़ रहे हैं हम दूसरा प्रकार शर्करा का। बेटा दूसरा प्रकार जो होता है उसको बोलते हैं डाइसैकेराइड। डाइसैकेराइड का मतलब क्या? डाई का मतलब दो होता है। ऐसी शर्करा जो दो मोनोसैकेराइड से मिलकर बने उनको क्या बोलते हैं बेटा? डाइसैकेराइड शर्करा कहते हैं। अब ये भी आगे कितनी होती है? तीन होती हैं। जैसे बेटा एक हमारी होती है सुक्रोज, सुक्रोज होती है सुक्रोज, और दूसरी इसमें होती है माल्टोज, माल्टोज, और बेटा तीसरी इसमें होती है लैक्टोज। ये तीनों आपको नाम ध्यान रखने हैं, बहुत ईजी है। सुक्रोज है, फिर माल्टोज है, लास्ट में कौन सी आती है बेटा हमारी? लैक्टोज होती है। अभी मैंने बताया कि डाइसैकेराइड दो मोनोसैकेराइड से मिलकर बनेगी। तो ये सुक्रोज जो है बेटा, सुक्रोज में जो दो मोनोसैकेराइड आएंगे वो पहले कौन सा आएगा? ग्लूकोज आएगा, एक ग्लूकोज आएगा और दूसरा जो बेटा आएगा उसको फ्रक्टोज कहते हैं। तो यहाँ से अपना आप में क्वेश्चन बेटा बहुत बार आया हुआ है कि जो ये सुक्रोज होती हैं वो कौन कौन सी मोनोसैकेराइड से मिलकर बनती हैं, तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज के कॉम्बिनेशन से हमें सुक्रोज प्राप्त होगी। और अगर मैं माल्टोज की बात करूंगा तो माल्टोज में पहला जो मोनोसैकेराइड रहेगा उसका नाम ग्लूकोज होता है, दूसरा भी क्या रहेगा? ग्लूकोज ही रहेगा। और बेटा तीसरा जो होता है लैक्टोज, लैक्टोज में पहला जो रहेगा मोनोसैकेराइड उसका नाम ग्लूकोज रहता है, लेकिन दूसरा जो उसमें रहता है वो गैलेक्टोज रहता है। तो ये वाला दूसरे प्रकार का जो था, यहाँ से क्वेश्चन और भी ज़्यादा आते हैं, तो ये आपको 2-3 बार है बेटा एक बार देख लेना है बस। अब देखो जो बात आपको ध्यान रखनी है वो क्या है, अगर हमने खाना खाया, खाने में शर्करा है, वो शर्करा कैसी है? शर्करा बेटा हमारा सपोज करो डाइसैकेराइड है, मतलब आप खा रहे हैं सुक्रोज, सुक्रोज चीनी होती है, शुगर जो हम चाय में और दूध में डालकर पीते हैं, है ना, या उसमें फिर माल्टोज है या फिर क्या है लैक्टोज है। तो इनको हम खाएंगे तो इनको हम पचाना पड़ेगा। जैसे इससे पहले हमने पढ़ा था मोनोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड को हमारा शरीर पचाता नहीं है क्योंकि वो अपने आप में साधारण होती हैं, साधारण अवस्था में होती हैं। अब अगर सुक्रोज आपने खाई है तो सुक्रोज जब पचेगी तो वो हमारा क्या हो जाएगा बेटा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट हो जाती है, है ना। तो मतलब डाइसैकेराइड को हमारा शरीर पचाता है।
और पचाने के बाद वो हमारा इस अवस्था में परिवर्तित हो जाती हैं। तो ये तीसरी प्रकार की है बेटा, उन्हें कहा जाता है पॉलीसेकेराइड। देखो पॉली जो है, पॉली शब्द, इसका मतलब होता है बहुत सारे, मैनी, इंग्लिश में बोलते हैं मैनी, क्योंकि ये पॉली इंग्लिश का वर्ड है। आप मतलब समझो कि ऐसी शर्कराएं जो बहुत सारी साधारण शर्कराओं से मिलकर बनेंगी, बहुत सारी मोनोसैकेराइड से मिलकर बनेंगी, मतलब एक चेन बन जाएगी पूरी, mono plus mono plus mono plus mono, और एक श्रृंखला बन जाती है। तो ऐसी शर्करा को हम क्या बोलते हैं, पॉलीसैकेराइड कहते हैं। ये अपने आप में जटिल अवस्था में रहती हैं, मतलब कॉम्प्लेक्स फॉर्म में रहती हैं। अब इसमें तो कौन कौन सी आती हैं, जैसे आपने एक बेटा नाम सुना होगा स्टार्च के बारे में। स्टार्च क्या होती है, एक तरह से शर्करा होती है। अभी तक आपने स्टार्च पढ़ा था, पर आपको शायद ये नहीं पता होगा कि स्टार्च भी एक तरह से क्या है बेटा, शर्करा का रूप है। जैसे मैं बता रहा था कि फोटोसिंथेसिस में, मतलब प्रकाश संश्लेषण में जो पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं वो भोजन ग्लूकोज के रूप में बनता है, और जब ग्लूकोज बहुत ज़्यादा मात्रा में बनना शुरू हो जाता है और बहुत ज़्यादा मात्रा उसकी बन जाती है तो पेड़ पौधे उसको स्टार्च में परिवर्तित कर देते हैं और स्टार्च के रूप में उसको संग्रहित करते हैं, स्टोर करते हैं। ठीक है बेटा, तो स्टार्च का मतलब क्या है कि ग्लूकोज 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 के बहुत सारे अणु आपस में मिलकर एक लंबी श्रृंखला बन जाती है, उसी को स्टार्च कहते हैं। दूसरा बेटा इसमें एक होता है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन भी एक तरीके क्या है बेटा, कॉम्प्लेक्स शुगर है, या मैं क्या कहूँगा उसको पॉलीसेकेराइड है। हमने खाना खाया और हम जब खाना खाते हैं तो खाना पचता है, पचने के बाद जितनी भी शर्कराएं होती हैं वो हमारा ग्लूकोज वगैरह में या जो साधारण शर्करा है उसमें परिवर्तित हो जाती हैं। तो जब हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है तो हमारा शरीर उसको एक दूसरे रूप में परिवर्तित कर देता है, तो उसी रूप को बेटा ग्लाइकोजन कहा जाता है, है ना। तो ये ध्यान रखना आपको, ये जो हमारी है इसको एनिमल शुगर भी कहते हैं, है ना। तीसरे प्रकार की जो होती है बेटा वो सेलुलोज होती है। आपने पढ़ा होगा 9th class में जो कोशिका होती है और जो कोशिका जो हमारा प्लांट सेल होती है, जो पादप कोशिकाएं होती हैं, तो उनमें कोशिका भित्ति होती है एक, है ना। तो कोशिका भित्ति जो बनी होती है हमारा बेटा वो बनी होती है किससे, सेलुलोज से बनी होती है। सेलुलोज क्या होता है एक तरह से, वो भी शर्करा होती है, तो ये सेलुलोज हो जाएगा। तो ये तीनों बेटा आपको ध्यान रखनी है। तो ये हमने बेसिक चीज़ें पढ़ी हैं, उसका नाम क्या है, शर्करा। तो अगर मैं पाचन पढ़ाऊंगा आपको तब, तो पाचन में सपोज करो अगर वहाँ पे स्टार्च आया है ना, अब जब स्टार्च का पाचन होगा तो पाचन का मतलब क्या होता है मैं बताऊंगा अभी, फिर सुन लो एक बार। पाचन का मतलब होता है कि जटिल अवस्था को साधारण अवस्था में परिवर्तित करना। भोजन होता है, हम खाते हैं, वो जटिल रूप में होता है, तो पाचन एक ऐसी प्रक्रिया होगी जो उसको साधारण अवस्था में परिवर्तित कर देती है। तो अब स्टार्च का साधारण रूप क्या होगा, जो मोनोसैकेराइड वाला है, यानी स्टार्च का पाचन कब माना जाएगा, जब वो ग्लूकोज में क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, इसका मेन टॉपिक। और मैं क्या बता रहा था, मानव में पोषण, और मानव में पोषण का जो पहला टॉपिक रहेगा उसको क्या बोलते हैं बेटा, हम पाचन कहते हैं। तो पाचन क्या होता है, पाचन को बेटा इंग्लिश में digestion कहा जाता है।
तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे कि पाचन एक ऐसी प्रक्रिया है कि जो हमारा शरीर जो है, जो भोजन हम खाते हैं, तो भोजन जो होता है बेटा वो हमारा एक तरह से कैसा होता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, जटिल अवस्था में होता है। जो भोजन कैसा था, जटिल अवस्था में था, और जटिल से भोजन बेटा कुछ ऐसी रासायनिक अभिक्रिया होगी कि ये भोजन जो है भोजन के दूसरे रूप में परिवर्तित हो जाएगा और भोजन का ये रूप जो होता है वो साधारण होता है। यानी जब जटिल भोजन जो है वो साधारण अवस्था में परिवर्तित हो जाता है एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान, तो उसी को क्या बोलते हैं बेटा, हम पाचन कहते हैं। अब पाचन में कुछ केमिकल्स का यूज होगा, कुछ रसायन पदार्थों का यूज होगा, तो उन रसायन पदार्थों को हम एंजाइम कहते हैं। एंजाइम एक तरह के प्रोटीन होते हैं जो पाचन में सहायता करते हैं, है ना बेटा। अब ये भोजन का जटिल रूप, इससे क्या मतलब है? जैसे भोजन हमने खाया है तो उसमें अगर क्या है बेटा, स्टार्च है, क्या है स्टार्च, या स्टार्च ना लिख के अगर मैं यहाँ पे क्या लिख दूँ, carbohydrate लिख देता हूँ, ठीक है बेटा, वहां पर है carbohydrate. तो ये अपने आप में क्या होती है, एक जटिल अवस्था होती है। हमने भोजन खाया है तो उसमें वसा है, फैट कहते हैं इंग्लिश में इसको, और हम भोजन खा रहे हैं तो उसमें सुना होगा कि इसमें दाल वगैरह अगर है तो उसमें क्या होती है, प्रोटीन होती है, है ना बेटा। तो ये अपने आप में जो है कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, जटिल फॉर्म है बेटा, है ना। अब जब इसका पाचन होगा तो साधारण अवस्था में परिवर्तित हो जाएगी, मतलब carbohydrate पचकर साधारण अवस्था को प्राप्त करेगी और उसकी साधारण अवस्था को हम बेटा क्या बोलते हैं, ग्लूकोज कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, ग्लूकोज कहेंगे या फ्रक्टोज कहेंगे या क्या बोलेंगे, गैलेक्टोज। लेकिन जो फ्रक्टोज और गैलेक्टोज है वो बहुत कम मात्रा में होती है, इसलिए उसको क्या नाम दिया जाता है, ग्लूकोज ही कहा जाता है। वसा है, वसा अपने आप में जटिल अवस्था है और जब ये पचेगी तो साधारण अवस्था जो होगी, तो वसा की जो साधारण अवस्था होती है, या मैं कहूँगा पचावा रूप जो होता है, इंग्लिश में कहेंगे डाइजेस्टिव फॉर्म, तो बेटा उसको वसीय अम्ल कहते हैं, ठीक है। आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, वसीय अम्ल और भी होता है इसमें, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल। मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ, वसा पचकर बेटा जिस रूप में परिवर्तित होती है उसको बोलते हैं वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल। और लास्ट में जो है बेटा प्रोटीन है, प्रोटीन जो है वो अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछे वसा का पचा हुआ रूप कौन सा होता है, या वसा की जो मतलब वसा की जो साधारण रूप होता है, मतलब उसका नाम क्या है, तो आप बताओगे कि वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल है। और प्रोटीन का जो साधारण रूप है या पचा हुआ रूप है उसको बोलते हैं अमीनो अम्ल, ठीक है बेटा। तो इस फॉर्म को इस फॉर्म में परिवर्तित करना है, भोजन के इस रूप को इस रूप में परिवर्तित करना ही क्या कहलाता है बेटा, पाचन कहलाता है। और ये रूप कैसा था, कॉम्प्लेक्स फॉर्म था, जटिल अवस्था है, और हमने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में या मैं कहूँगा साधारण रूप में उसको परिवर्तित कर दिया है। बेटा आप सपोज करो कि पाचन के लिए आपको दो चीज़ पढ़नी है कि एक तो हमारा क्या होता है, पाइप होता है, उसको आहार नलिका कहते हैं, ठीक है। तो फूड हमारा वहां से पास होता है और इस तरह से बेटा स्ट्रक्चर होगी।
हमारे यहाँ तो माशाअल्लाह एक ही बार पूरा डिजिटल।
हाँ, स्पीड वाला ज़्यादा महंगा आ रहा है। हाँ, स्पीड वाला ज़्यादा महंगा होगा, मीठा वाला ना होगा। वे तो वही है हमारे।
ये स्ट्रक्चर बेटा आपको ध्यान से बिल्कुल ऑब्जर्व करनी है। तो मैं क्या बता रहा था कि ये जो है हमारा, देखो ये चीज़, ये हमारा माउथ होता है, मुंह होता है। तो पाचन के बारे में आपको क्वेश्चन पूछा कि पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है, तो पाचन हमारा बेटा मुंह से प्रारंभ होता है। लेकिन उससे पहले आपको जो दो बात सीखनी है पाचन में, तो वो ये सीखनी है कि पाचन में एक तो आपको एक नलिका के बारे में पढ़ना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं आहार नलिका, ठीक है बेटा। और दूसरा जो है जो पढ़ना पड़ेगा आपको, वो पढ़ना पड़ेगा हमारे शरीर के अंदर कुछ इंटरनल ऑर्गन होते हैं, कुछ शरीर के अंदर कुछ अंग हैं जिनको हम ग्रंथि कहते हैं, इंग्लिश में उनको ग्लैंड कहा जाता है, है ना। तो दूसरा जो वर्ड पढ़ना पड़ेगा उसको बोलते हैं क्या, हम ग्रंथि कहते हैं। ग्रंथि ऐसे अंग हैं हमारे शरीर के अंदर जो कुछ रसायन पदार्थों का निर्माण कर रहे होते हैं और उन रसायन पदार्थों में हमारा एंजाइम भी होते हैं, है ना। तो एंजाइम मैंने बताया था कि एंजाइम हमारे प्रोटीन होते हैं एक तरह से, और जो पचाने में भोजन को हेल्प करते हैं, इनके बिना भोजन पचता नहीं है। या ये कहो कि जो हमारा एंजाइम है वो एक तरह से बेटा मतलब कैटलिस्ट होते हैं, उत्प्रेरक हैं। कैटलिस्ट का काम होता है रासायनिक अभिक्रिया का जो दर है उसको चेंज करना। अगर कोई रासायनिक अभिक्रिया 2 घंटे में हो रही है, अगर वहाँ पर उत्प्रेरक डाल देंगे, कैटलिस्ट को डाल देंगे, तो वो रासायनिक अभिक्रिया बहुत जल्दी हो जाएगी, 2 से 4 मिनट में खत्म हो जाती है। तो यहाँ पर क्या किया है कि रासायनिक अभिक्रिया की जो दर है उसको उसने बढ़ा दिया है। तो ये जो हमारे एंजाइम होंगे बेटा वो भी क्या होते हैं, एक तरह से कैटलिस्ट का काम करते हैं या उत्प्रेरक का काम करते हैं। और एंजाइम कहाँ बनते हैं, ग्रंथियाँ बनाती हैं उनको। ग्रंथियाँ क्या होती हैं, ग्रंथियाँ अंग हमारे बेटा एक तरह से अंग हैं जो शरीर के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। तो अभी मैं जो बता रहा हूँ आहार नलिका के बारे में बता रहा हूँ आपसे। आहार नलिका एक पाइप है जो कहाँ से स्टार्ट होती है बेटा, मुंह से स्टार्ट होती है और जो है लास्ट में जो है बेटा हमारी बड़ी आंत तक जाती है ये, है ना। तो मुंह से स्टार्ट होगी और जो बड़ी आंत होती है, बड़ी आंत का जो अंतिम भाग होता है, तो ये जो मतलब जहाँ से मल बाहर आता है वहाँ तक हमारा ये फैली होती है। तो मतलब यहाँ से स्टार्ट होती है और इसमें जो बीच में पार्ट आएंगे, आहार नलिका की बात कर रहा हूँ मैं, तो बेटा ये वाला पोर्शन आता है, ये भोजन नलिका होती है, मतलब इसको इंग्लिश में कहा जाता है ईसोफेगस, है ना, ईसोफेगस कहते हैं इसको। और ईसोफेगस के बाद बेटा इसी का एक पार्ट होता है, यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, पेट इसको कहते हैं हम, स्टमक कहते हैं इसको, इंग्लिश में कहते हैं। तो ये पेट होता है, या उसको प्योर हिंदी में क्या कहा जाता है, जठर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये आएगा, उसको बोलते हैं छोटी आंत, ठीक है बेटा। छोटी आंत आएगी फिर यहाँ पर, और छोटी आंत के बाद नाम छोटी है लेकिन ये लंबाई में बड़ी होती है, ठीक है। छोटी आंत के बाद ये मोटी वाली है, इसको बड़ी आंत कहते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं बड़ी आंत। तो बेटा ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने मैंने आपको अंग बताए हैं ये हमारे आहार नलिका के हैं। मतलब अगर मैं ठीक से लिखूंगा तो ये मुंह से स्टार्ट होगा, मुंह के बाद जो भोजन आएगा वो हमारा इस पाइप में आता है, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, ईसोफेगस कहा जाता है। इसको ईसोफेगस कहेंगे, या इसको मैं साधारण शब्दों में बोल सकता हूँ भोजन नलिका भी कह सकता हूँ। उसके बाद बेटा एक पेट होता है हमारा, पेट में आता है जठर कहेंगे इसको हम। और पेट के बाद भोजन जो छोटी आंत में आता है, और छोटी आंत के बाद जो बेटा हमारा भोजन है वो बड़ी आंत में जाता है, ठीक है। तो ये बातें आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मुंह से लेके बड़ी आंत तक का जो ये पूरा का पूरा सिस्टम है, ये आहार नलिका इन सबसे मिलकर बनती है। अब जो ये हमारी छोटी आंत होती है, इसके तीन हिस्से होते हैं बेटा, है ना। इंग्लिश में और हिंदी में इनके नाम सेम है, तो मैं इंग्लिश में नाम लिख रहा हूँ, आप याद कर लेना ऐसे ही। देखो DJI के नाम से याद रखना, DJI इसका पहला जो मतलब D से मतलब क्या बनता है, ड्यूडनम, ड्यूडनम बनता है। और जेजुनम बनता है जे से, और बेटा आई से बनता है इलियम, ठीक है। ड्यूडनम, जेजुनम, इलियम, ये हिंदी में भी सेम है। तो ये छोटी आंत के हमारे तीन भाग होते हैं, ड्यूडनम, जेजुनम, इलियम, और लास्ट में बड़ी आंत होती है, इसके बेटा तीन भाग होते हैं। पहले का नाम होता है सीकम, है ना। मैं फिर बता रहा हूँ कि इसको हिंदी में कहो या इंग्लिश में कहो, बात एक ही है। जैसे मैं यहाँ लिख दूंगा सीकम, तो इस सीकम कहलाएगा पहला भाग, और दूसरा भाग जो है उसको कोलन कहते हैं, कोलन। और बेटा तीसरा भाग जो उसको रेक्टम कहा जाता है, रेक्टम। तो ये नई चीज़ है, अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है इसको, आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो थोड़ी दिक्कत आएगी याद करने में, 2-3 बार आप बोल के याद करना, याद हो जाएंगे इजीली। जैसे मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, छोटी आंत के भी तीन भाग हैं, बड़ी आंत के भी तीन भाग हैं। छोटी आंत के जो नाम है और भागों के नाम है, पहला है ड्यूडनम, दूसरे का नाम है जेजुनम, और तीसरे का नाम है बेटा इलियम, है ना। और जो बड़ी है उसको बोलते हैं सीकम, कोलन, रेक्टम। देखो सुन लो एक बार, ड्यूडनम का मतलब क्या होता है कि भोजन जो है वो मतलब इसी भाग में आकर पचना उसका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। जेजुनम जो है ये खाली, इसका मतलब होता है खाली पार्ट। जब मौत हो जाती है और शरीर का पोस्टमार्टम किया जाता है तो छोटी आंत का ये वाला हिस्सा बिल्कुल खाली मिलता है, इसमें भोजन नहीं मिलता है। मतलब इसका काम क्या होगा, भोजन को ड्यूडनम से इलियम में एक तरह से ट्रांसफ़र करना होता है, स्थानांतरित करना होता है। और इलियम जो है छोटी आंत का वो भाग होता है जिसमें भोजन का अवशोषण होता है, ठीक है बेटा। तो ये कुछ बातें हमें पढ़नी है। और ग्रंथि तो हम जब पाचन में पढ़ाऊंगा आपको कि पाचन कैसे कैसे हो रहा है, वो हर एक ग्रंथि वहाँ पर आती रहेगी, उसके बारे में मैं आपको बताता चलूँगा, आप इसको प्लीज़ नोट करते जाएँ। और देखो ये जो डायग्राम बनाया है इसमें कुछ अंग हैं, जैसे ये जो अंग है बेटा ये वाला, इसको हम लीवर कहते हैं, है ना। ये आप इसका ध्यान रखना, मतलब बुक में इसका डायग्राम साफ साफ होगा बस, लेकिन आपको समझना यहाँ क्लास में ठीक से है, ठीक है। ये होगा लीवर, और ये लीवर में जो चीज़ बनेगी वो यहाँ पर स्टोर हो जाएगी बेटा, और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको गोल ब्लेडर कहते हैं, इसको पित्ताशय कहते हैं, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं बेटा, पित्ताशय कहते हैं हम।
एक्चुअली में होता क्या है, जो हमारा लीवर होता है, यकृत कहते हैं इसको हम, तो लीवर या यकृत एक रस बनाता है, इसको बोलते हैं पित्त रस, पित्त रस, है ना। और वो बनेगा लीवर में, लेकिन वो इकट्ठा कहाँ पर होगा, इस थैली में इकट्ठा होगा। इसका नाम होता है पित्ताशय, इंग्लिश में कहते हैं गोल ब्लैडर। और बेटा ये जो पत्ती की जैसी आकृति है ये वाली, ये हमारा क्या होता है, एक तरह से आप पैंक्रिया होता है। क्या होता है, पैंक्रिया, अग्नाशय कहते हैं इसको बेटा, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, अग्नाशय होता है। और ये सब हो चुका छोटी आंत और ये क्या है, बड़ी आंत। तो ये मैंने बस अभी आपको ओवरव्यू दिया है कि भोजन हमारा कहाँ कहाँ से पास होगा और कौन कौन से अंग भोजन के पाचन में हमारा इन्वॉल्व होते हैं। अब हम ये देख रहे हैं कि भोजन जब हमारे माउथ से स्टार्ट होगा और पूरे शरीर में जाएगा, जब मतलब आहार नलिका में जाएगा, तो आहार नलिका के किस किस हिस्से में कौन कौन से भोजन के जो कंपोनेंट हैं या भाग हैं उनका पाचन होगा। तो आइए शुरू करते हैं, हम देखेंगे कि हर एक हिस्से में भोजन का पाचन कैसे होता है। बेटा अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पाचन जो है हमारे शरीर में कहाँ से प्रारंभ होता है, तो ज़्यादातर बच्चों के माइंड में ये बात आती है कि वो हमारा पेट से प्रारंभ होता है, जबकि गलत बात है। पाचन हमारा माउथ से मतलब मुंह से प्रारंभ हो जाता है। तो पहला सेंटेंस जो आपको ध्यान रखना है कि पाचन हमारा कहाँ से होता है, मुँह जो हमारा होता है बेटा, तो मुँह से प्रारंभ हो जाता है, मुँह से स्टार्ट हो जाता है। अब मुंह में पाचन मतलब किस चीज़ का होता है, जैसे मैंने बताया भोजन की बात कर रहे हैं हम, भोजन के तो बहुत सारे अवयव हैं, उसमें प्रोटीन भी है, उसमें स्टार्च भी है, शर्करा मतलब, उसमें वसा भी है। तो कौन सा अवयव भोजन का वहाँ पर पचना प्रारंभ होगा? तो भोजन का बेटा एक अवयव होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टार्च कहते हैं। स्टार्च एक क्या है, शर्करा है, है ना। और कैसी कैसी है बेटा शर्करा, पॉलीसैकेराइड है। तो स्टार्च का पाचन शुरू होगा बेटा मुंह से, ये आपको ध्यान रखना है, काफी बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। और मैं आपको बता चुका कि बात समझो कि पाचन के लिए आपको चाहिए एंजाइम, है ना। तो एंजाइम यहाँ पर कौन सा होता है, टाइलिन होता है बेटा। क्या होता है, टाइलिन। तो हमारे माउथ में बेटा, मुंह में कुछ ग्लैंड होती हैं, है ना, तो वो ग्लैंड जो है, ग्रंथि कहते हैं उसको मतलब हिंदी में, तो वहां से वो कुछ एंजाइम बनाती हैं और एक एंजाइम का नाम वहाँ पर क्या है, टाइलिन। और टाइलिन का अब दूसरा नाम भी हो गया है, अब इसको क्या बोलते हैं, सलाइवरी सलाइवरी अमाइलेज कहते हैं। तो बेटा मैं ये क्या कहना चाह रहा हूँ कि इसको टाइलिन का हो या सलाइवरी अमाइलेज का हो, ये एंजाइम है और ये एंजाइम क्या करेगा, भोजन को पचाने में सहायता करता है। तो इसका काम क्या है, स्टार्च पर काम करेगा, भोजन में जो स्टार्च है और उसको परिवर्तित कर देगा बेटा किसमें, माल्टोज में। तो माल्टोज में परिवर्तित हो गया है। तो यहाँ से एक बात पता चलती है, अगर ये माल्टोज में परिवर्तित ना होकर डायरेक्ट ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता तो ये स्टार्च का यहाँ पर पाचन संपूर्ण हो गया था, लेकिन ये माल्टोज में परिवर्तित हुआ है। अभी मैंने बताया था कि माल्टोज है डाइसैकेराइड, है ना, ये मोनोसैकेराइड नहीं है। तो मतलब स्टार्च का मुंह में बस पाचन प्रारंभ होता है, संपूर्ण नहीं होता है। संपूर्ण कब होगा, जब ये माल्टोज हमारा परिवर्तित हो जाएगा किसमें बेटा, ग्लूकोज में। तो क्या आपको ध्यान रखना है कि मुंह में हमारा स्टार्च का पाचन होगा और कौन पचाएगा या पचाने में हेल्प करेगा, मदद करेगा, उसको बोलते हैं टाइलिन, या दूसरा नाम है उसका सलाइवरी अमाइलेज। ये एंजाइम है और ये एंजाइम हमारा सलाइवरी ग्रंथि होती है जो मुंह में पाई जाती है, वहां से निकलता है और ये क्या करेगा, स्टार्च को बेटा माल्टोज में परिवर्तित कर देगा।
तो ये माउथ में इतना काम होता है बेटा। उसके बाद क्या होगा कि जो फूड है हमारा, वो फूड कहाँ पर, जो भोजन है मतलब वो कहाँ पर आएगा, इस पाइप में आएगा। इस पाइप को क्या बोलते हैं, ईसोफेगस कहते हैं। ये भोजन जो था वो हमारे शरीर में आहार नलिका में आगे बढ़ेगा और उसको बोलते हैं ईसोफेगस, इंग्लिश में कहा जाता है ईसोफेगस ऐसे। अब ईसोफेगस में ध्यान देना आपको कि पाचन होगा, यहाँ पर कोई पाचन नहीं होता है। मुंह में जैसे मैंने बताया कि स्टार्च का पाचन प्रारंभ हो जाता है, ईसोफेगस में कोई पाचन नहीं होगा। वजह इसकी ये है क्योंकि हमारा ईसोफेगस में, इस पाइप में, भोजन नलिका की बात कर रहा हूँ मैं, वहाँ पर कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है। एंजाइम नहीं पाया जाएगा तो पाचन भी नहीं होगा। बस आपको ध्यान रखना है कि भोजन जब यहाँ से आएगा तो एक गति को फॉलो करता है, उसकी अपनी गति होती है, उसको क्रमाकुंचन कहते हैं, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं उसको इंग्लिश में। तो क्रमाकुंचन का मतलब होता है जब मसल्स या मांसपेशियां जो होती हैं वो रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन एक साथ होता रहता है और भोजन आहिस्ता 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 बेटा आगे बढ़ता है, उसी को क्या बोलते हैं, क्रमाकुंचन गति। तो ये ध्यान देना है कि ईसोफेगस एक ऐसा रास्ता है बस जिसमें जो भोजन है वो मुंह से कहाँ जाता है, पेट में जाता है, और गति का आपको नाम ध्यान रखना है, क्रमाकुंचन गति कहते हैं, ठीक है बेटा। और दूसरी बात क्या ध्यान रखनी है कि ईसोफेगस में कोई भोजन का पाचन नहीं होता है बेटा। उसके बाद जो है, जो भोजन है हमारा वो कहाँ पर गया है बेटा, पेट में गया है। तो पेट में देखते हैं क्या होता है, ठीक है, पेट में देखते हैं क्या होता है। आप पेट में पाचन की बात कर रहे हैं तो पेट में क्या होगा, देखो ये जो हमारा स्टमक है बेटा, ये इसकी दीवारें होती हैं, इसकी वॉल होती है ये वाली, और यहाँ दीवारों में ग्रंथि होती है, उसको जठर ग्रंथि कहते हैं, है ना। भोजन वहाँ पहुंच गया है, अब वहां पर क्या होगा, जो वर्ड मैं आपको बता रहा हूँ उसको, उसका क्या नाम है, जठर ग्रंथि। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ग्रंथि का मतलब एक हमारे आंतरिक अंग हैं जो कुछ रसायन पदार्थ बनाते हैं, और उन रसायन पदार्थों में से एक हमारा होता है रस, और उस रस में हमारा एंजाइम हो सकते हैं, है ना बेटा। तो मैं क्या बता रहा था कि पेट में हमारा क्या होती है, जठर ग्रंथि होती है। जठर ग्रंथि बेटा एक रस बनाएंगी और उस रस को बोलते हैं जठर रस। ध्यान से सुनना मेरी बात आप, जठर रस जो होता है इसमें तीन चीजें पाई जाती हैं, उनको बेटा ध्यान से सुनना आपको। एक तो इसमें बेटा म्यूकस होता है, म्यूकस होता है, म्यूकस एक तरह का द्रव है, लिक्विड पदार्थ होता है, इसका काम बताऊंगा मैं आपको क्या है। और दूसरा जो है इसमें बेटा एक अम्ल होता है, उसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और बेटा एक इसमें एंजाइम मिलेगा, उसको पेप्सिन एंजाइम कहते हैं, पेप्सिन, ये एंजाइम आपको ध्यान रखना बेटा, ठीक है। तो एक ये एंजाइम मिलेगा बेटा, और उस एंजाइम का जो नाम होगा उस एंजाइम को बोलते हैं पेप्सिन एंजाइम, ठीक है। मैंने क्या बताया आपको कि पेट में भोजन गया, पेट में हमारा जठर ग्रंथि होती है, ग्रंथि एक रस बनाएगी, उस रस का नाम होता है जठर रस। उसमें तीन चीजें होंगी, एक का नाम म्यूकस, एक का नाम HCl और एक का नाम क्या होगा, पेप्सिन। पेप्सिन हमारा एंजाइम है बेटा ना, तो मतलब ये भोजन को पचाने में मदद करने वाला है।
अब सुनो बात ध्यान से कि म्यूकस का क्या काम है जो जठर रस में मिल रहा है। तो जो हमारा पेट की दीवारें हैं, ये पेट की दीवारों से मिल जाता है, और चूंकि यहाँ अम्ल भी था तो अम्ल अगर पेट से मिल गया डायरेक्टली तो पेट की दीवारों को जला सकता है, वहाँ पर बर्निंग एक तरह की फीलिंग हमें आ सकती है, है ना। तो ये पेट की दीवारों को बचाता है और फूड को थोड़ा गीला करने में मदद करता है। दूसरा मैं क्या बता रहा हूँ, HCl का जो रोल है, HCl का काम पूछता है, मतलब पेपर में बोर्ड जो मतलब पेपर होता है उसमें आता है कि HCl जो मिलता है हमारे पेट में उसका काम क्या है। HCl का नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। दो काम है बेटा इसके। HCl जो हमें कहाँ मिलता है, जठर रस में मिलता है। उसके दो कार्य बता रहा हूँ मैं आपको। एक तो जो भोजन में हमारे बेटा हानिकारक जीवाणु हैं, कभी कभी क्या होता है कि जो हानिकारक सूक्ष्म जीवाणु भोजन के द्वारा शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं छोटे छोटे, उनको किल करने का काम करता है। तो ये बेटा उनको क्या कर देता है, किल कर देता है, है ना, उनको मारता है, उनको मतलब मारना लिखना ठीक नहीं होगा, आप ये कहो नष्ट करता है, ठीक है बेटा,
नहीं जी।
तो उनको नष्ट कर देता है। और दूसरा काम क्या है कि जो एंजाइम का नाम बताया था मैंने पेप्सिन, वो हमारा अक्रियाशील अवस्था में होता है, उसको क्रियान्वित करता है, उसको एक्टिव करता है, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था कि जो पेप्सिन एंजाइम है, जो क्या है बेटा हमारा जो एंजाइम है उसका नाम क्या था, ये पेप्सिन एंजाइम था, या ठीक से लिख लो उसको थोड़ा सा करके। और ये हमारा बेटा एंजाइम है, नाम है उसका पेप्सिन। तो पेप्सिन को क्या करता है, क्रियान्वित करता है।
अब आ रही है। मैंने उनसे बोला, मैं बोली एकदम से मत करो, ऐसे कर लो, मैंने कैसे बात मतलब कर लो।
तो दो काम बेटा मैं बता रहा हूँ HCl के आपको। एक तो है कि भोजन के द्वारा जो कुछ हानिकारक जीवाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं उनको किल करता है, उनको मार देता है, उनको नष्ट करता है। और दूसरा जो है वो ये है कि पेप्सिन एंजाइम जो अक्रियाशील अवस्था में होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है, उसको एक्टिव फॉर्म में परिवर्तित करता है। मतलब सपोज करो जो एंजाइम हमारा है वो उसकी जो इनएक्टिवेटेड फॉर्म होती है या जो अक्रियाशील फॉर्म होती है उसका नाम होता है पेप्सिनोजन। ये हिंदी में भी यही कहते हैं पेप्सिनोजन। पेप्सिनोजन पर बेटा काम करेगा आपका HCl, hydrochloric acid, और इस पेप्सिनोजन को वो कन्वर्ट कर देगा बेटा किसमें, उसी को बोलते हैं पेप्सिन। यानी ये पेप्सिन की अक्रियाशील अवस्था है और ये पेप्सिन की क्रियाशील अवस्था है। अब जब पेप्सिन हमारा क्रियान्वित हो गया है, एक्टिव हो गया है, तो कुछ काम करेगा ये। अब यही बात आपको ध्यान रखनी है कि जो हमने खाना खाया था, भोजन खाया था, तो भोजन में बेटा हमें क्या मिलता है, एक अवयव होता है उसको बोलते हैं प्रोटीन। तो प्रोटीन को पचाने में मदद करेगा बेटा क्या, पेप्सिन। ये जो एंजाइम हमें मिला है कहाँ से, जो HCl ने क्या किया उसको क्रियान्वित किया है, वो एंजाइम क्रियान्वित होकर प्रोटीन पर काम करता है और प्रोटीन को बेटा वो पेप्टोन्स में क्या कर देता है, परिवर्तित करता है। अब सुनो बात, मैंने बताया था आपको प्रोटीन की जो पचा हुआ रूप है उसको बोलते हैं अमीनो अम्ल। अगर ये अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाता तो फिर तो ये प्रोटीन का पाचन यहाँ पर संपूर्ण हो जाता, लेकिन हुआ क्या है कि ये प्रोटीन हमारा पेप्टोन्स में या दूसरी फॉर्म और होती है उसकी, पेप्टाइड्स कहते हैं उसको, हाँ क्या बोलते हैं, पेप्टाइड्स। तो या तो वो क्या बता रहा हूँ मैं आपको, पेप्टोन्स में परिवर्तित होगा या वो पेप्टाइड्स में कन्वर्ट होगा। तो अगर ये अमीनो अम्ल में परिवर्तित होता तो ये प्रोटीन का जो पाचन था वो संपूर्ण माना जाता। हमारे पेट में जो भोजन है वो 3 से 4 घंटे तक रहता है और लिक्विड के साथ मिलकर वो पतला पतला सा हो जाता है, उसको बोलते हैं काइम। तो भोजन अब काइम बन गया है, ठीक है बेटा। अब यहाँ से एक यहाँ लगा होता है वॉल्व, और उस वॉल्व के द्वारा वो छोटी आंत में आता है और उस वॉल्व को बोलते हैं पायरोलिक, उसका नाम ध्यान रखना आप, उसको बोला जाता है पायरोलिक। इंग्लिश और हिंदी में सेम नाम कहेंगे, इसलिए इंग्लिश में आप याद रखो पायरोलिक। तो पायरोलिक ओपनिंग कहो या पायरोलिक हमारा ये वॉल्व है, इस वॉल्व के द्वारा वो भोजन हमारा जो काइम बन चुका था हमारी छोटी आंत में प्रवेश करता है। तो बेटा अब हम ये पढ़ने वाले हैं कि छोटी आंत में क्या होगा, ठीक है। तो छोटी आंत में पाचन, अभी मैं बता चुका कि छोटी आंत जो होती है वो नाम छोटी है लेकिन वो लंबी होती है, है ना, बड़ी आंत से लंबी होती है छोटी आंत। अब छोटी आंत के 3 पार्ट मैंने बताया आपको, 3 भाग बताए, ड्यूडनम, जेजुनम, इलियम। तो ड्यूडनम में सारा काम होगा। छोटी आंत वो हिस्सा होता है हमारी आहार नलिका का जहाँ पर आकर भोजन का पाचन संपूर्ण होता है, है ना। छोटी आंत में ही भोजन का पाचन संपूर्ण हो जाएगा, बल्कि भोजन का अवशोषण भी यहीं पर हो जाएगा पूरा, है ना बेटा। तो अभी करना क्या है, देखो छोटी आंत में जैसी भोजन आया, अब उसका नेचर, उसकी प्रकृति भोजन की अम्लीय है क्योंकि वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से मिल गया है पेट में, ठीक है। अभी मैं क्या बता रहा हूँ कि ये एक अंग मैंने बताया था, उसको बोलते हैं लीवर या कहते हैं यकृत, है ना। तो लीवर से एक यहाँ से बेटा क्या निकलता है, एक रस बनता है यहाँ पर, उसको बोलते हैं पित्तरस। और पित्तरस हमारा पित्ताशय में संग्रहित होता है, इकट्ठा होता है और फिर वो छोटी आंत में आ जाता है। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ बेटा, कहानी हमारी किसकी चलती है, छोटी आंत में क्या होगा भोजन का, सबसे पहले किस अवयव पर काम होगा। तो भोजन का बेटा एक हिस्सा होता है हमारा वसा, क्या बोलते हैं उसको, वसा। तो वसा पर काम करने वाला है, उसको जो काम करेगा उसको क्या बोलते हैं, पित्त रस कहते हैं, पित्त रस, इंग्लिश में कहेंगे इसको बाइल जूस, ठीक है बेटा। अब देखो काम क्या होगा कि पित्तरस जो है वसा को पचाता नहीं है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, पित्तरस जो है बेटा वसा को बिल्कुल नहीं पचाता है। क्यों नहीं पचाता है? क्योंकि पित्तरस में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है, पित्तरस में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। मैं बता चुका जब जब भोजन का पाचन होगा वो बिना एंजाइम के नहीं हो सकता है, ठीक है बेटा। तो इसका काम क्या है फिर, एक्चुअल में जो भोजन में जो वसा हमारी उपस्थित होती है वो उसकी जो अवस्था है वो मोटी मोटी बूंदें होती हैं उसकी, है ना। तो ये जो है ये बड़ी बड़ी बूंदें होंगी उसकी, बड़ी बड़ी बूंदें, है ना बेटा। तो ये जो बड़ी बड़ी बूंदें हैं वसा की, उसको ये पित्तरस क्या करेगा, वसा में ही परिवर्तित करेगा। लेकिन वसा की जो बूंदें होंगी वो छोटी छोटी क्या आएंगी बेटा, बूंदें हो जाएंगी, छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तित कर देता है। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि भोजन में वसा का साइज थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है, जब पित्तरस उस पर काम करेगा तो छोटे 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 पतले पतले साइज में परिवर्तित हो जाता है। तो जब वसा जो है बड़ी बड़ी बूंदों से छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तित हो जाती है तो इस पूरी प्रक्रिया को हम अमलसीकरण कहते हैं। बेटा ये सुपर इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, आप ध्यान रखना। इसको क्या बोलते हैं? अमलसीकरण कहते हैं। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है कि अमलसीकरण क्या होता है, तो आपको क्या ध्यान रखना है इसमें कि अमलसीकरण वह प्रक्रिया होती है जिसमें बड़ी बड़ी बूंदें पित्त रस की सहायता से छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तित हो जाती हैं। और किसकी बूंदें हैं बेटा? ये वसा की बूंदें हैं। इंग्लिश में इसको इमल्सिफिकेशन कहते हैं। अब ये जो हमारी फैट है, जो वसा है, जिसको मैंने नाम दिया है छोटी छोटी बूंदों का, इस वसा को हम क्या बोलते हैं? अमलसीकृत। इसको बेटा हम क्या बोलते हैं? अमलसीकृत वसा कहते हैं, अमलसीकृत वसा कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है बिल्कुल। तो ये यहाँ से बोर्ड में क्वेश्चन आता है तो पूछे कि अमलसीकरण क्या होता है, कि अमलसीकरण वो प्रक्रिया होती है जिसमें जो वसा है बड़ी बड़ी बूंदों से परिवर्तित हो जाती है छोटी छोटी बूंदों में, और किसके द्वारा होती है बेटा? ये पित्त रस के द्वारा होती है। तो यहाँ भोजन का पाचन नहीं हुआ है, ठीक है। फिर आगे क्या होगा बेटा, अब ये समझो कि जो पित्त रस है, पित्त रस का नेचर हमारा क्षारीय होता है। तो भोजन जो पहले अम्लीय था अब वो कैसा बन गया है? क्षारीय बन गया है, ठीक है। इतना काम हो गया है। अब दूसरा काम क्या होगा, छोटी आंत में ही इधर से यहाँ देखो ये पैंक्रियाज है, ये हमारा पित्ताशय, ये हमारा क्या है? अग्नाशय है। अग्नाशय में क्या होगा, अब भोजन जो है किससे मिलने वाला है? अग्नाशय जो चीज़ को बनाता है उससे मिलने वाला है। अग्नाशय बनाएगा बेटा एक हमारा क्या होता है? आग्नेय, ये होगा बेटा हमारा आग्नेय जूस होगा, या इसको कहेंगे आग्नेय रस, है ना। आग्नेय रस होता है, इसको कहा जाता है पैंक्रियाटिक जूस। तो आग्नेय रस कहाँ से आएगा? ये बेटा ये जो हमारा अंग है इसका नाम होता है अग्नाशय, इंग्लिश में बोलते हैं पैंक्रियाज। अब जो ये अग्नाशय रस होता है इसमें कुछ एंजाइम पाए जाते हैं, और जब जब मैं कहूँगा कि एंजाइम पाए जाते हैं तो एंजाइम का काम होता है भोजन को पचाने में मदद करना, है ना। मतलब जैसे पित्तरस में कोई एंजाइम नहीं, मतलब नहीं मिला था आपको, इसलिए पित्तरस ने भोजन का पाचन नहीं किया था। लेकिन अब चूंकि यहाँ पर हमारे एंजाइम मिल रहे हैं तो यहाँ पर कुछ पाचन होने वाला है। तो पहली बात आपको ध्यान रखनी है कि आग्नेय रस में या जो पैंक्रियाटिक जूस होता है, आप चाहो तो यहाँ पर आग्नेय रस ना लिखकर आप इंग्लिश वाला नाम लिख सकते हो यहाँ पर, उसको बोलते हैं पैंक्रियाटिक जूस। तो पैंक्रियाटिक जूस जो होगा बेटा ये, तो पैंक्रियाटिक जूस में एंजाइम मिलेंगे। पहले का नाम होगा एमाइलेज, पहले का नाम क्या होगा बेटा? अमाइलेज होगा। और दूसरा जो एंजाइम होगा उसको ट्रिप्सिन कहा जाएगा, उसको बोलेंगे ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन होगा ये ट्रिप्सिन। और तीसरा जो एंजाइम होता है उसको बेटा लाइपेज कहते हैं हम। तो पहला काम तो आपको ये तीनों के तीनों एंजाइम के नाम याद करने हैं। एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ मैं आपके लिए। पहला एंजाइम होता है अमाइलेज। देखो अमाइलेज अभी पहले पढ़ा था हमने, मुंह में भी आया था ना। मुंह में अमाइलेज का काम क्या था कि जो हमारा स्टार्च होती है उसको परिवर्तित करता है किसमें? माल्टोज में। मतलब ये स्टार्च पर काम करने वाला है, इसका मतलब ये भी।
और ट्रिप्सिन जो है, ट्रिप्सिन देखो सिन यहाँ बाद में आ रहा है सिन, अभी हमने सिन के नाम के जैसा दूसरा एंजाइम पढ़ा था पेट में, इसका नाम था पेप्सिन। तो पेप्सिन क्या करता था, प्रोटीन पर काम करता था। इसका मतलब ये कॉमन सेंस की बात है कि ये भी ट्रिप्सिन भी प्रोटीन पर ही काम करने वाला है। और दूसरा जो है लाइपेज, लाइपेज को याद रखो, लिपिड आपने पढ़ा होगा 9th class में, तो लिपिड का मतलब भी फैट होता है, वसा होता है, इसका मतलब ये वसा पर काम करने वाला है। खैर आपको क्या ध्यान रखना है कि अग्नाशय होगा, वहाँ उसमें जूस मिलेगा अपना, उसका रस होगा अपना, और रस में तीन एंजाइम होंगे। अब बेटा जब एंजाइम आ गए हैं तीनों, तो कुछ ना कुछ ये काम करने वाले हैं। आप समझो बात, कुछ स्टार्च तो हमारी ऐसी थी जो मुंह में हमारा परिवर्तित हो गई थी, किसमें बेटा, माल्टोज में। लेकिन सारी स्टार्च माल्टोज में परिवर्तित हो नहीं पाती है, कुछ स्टार्च बच जाती है। ऐसी स्टार्च को बोलते हैं इंग्लिश में लेफ्ट ओवर स्टार्च, ठीक है, उसको कहेंगे हम बची हुई स्टार्च। तो कहानी बेटा ये है कि जो हमारी बची हुई स्टार्च होगी उस पर काम करने वाला है कौन बेटा, एमाइलेज काम करने वाला है। और वो एमाइलेज क्या करेगा, उसको फिर दोबारा से माल्टोज में परिवर्तित कर देगा। उसको बेटा क्या करेगा, वो माल्टोज में परिवर्तित कर देगा। दूसरा मैं क्या बता रहा था कि पेट में सारी प्रोटीन परिवर्तित नहीं हो पाती है पेप्टोन्स में, कुछ प्रोटीन बच जाती है। तो फिर दूसरा काम क्या होगा कि प्रोटीन हमारी क्या थी, वो बची हुई प्रोटीन थी, तो बेटा उस पर काम करने वाला कौन है, उस पर ट्रिप्सिन काम करने वाला है। और ट्रिप्सिन इसको किसमें बेटा, पेप्टोन्स में या पेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर देगा। और अभी मैंने बताया था कि एक मिलता है लाइपेज, लाइपेज का काम क्या होगा, अभी मैंने बताया था कि वसा थी हमारी, और वसा कैसी थी वो, अमलसीकृत वसा। अमलसीकृत वसा कहाँ से मिली थी, जो हमारा जो बड़ी बड़ी बूंदें थी वो छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तित हो गई थी। कहाँ से बेटा, जो हमारा बाइल जूस होता है या पित्तरस होता है, तो वो जो वसा वहाँ से प्राप्त हुई अमलसीकृत, है ना, उसको हम एक नाम क्या देते हैं, अमलसीकृत वसा। उसको ठीक से लिखो एक बार, अमलसीकृत वसा। तो अमलसीकृत वसा लाइपेज, ये नाम क्या है बेटा, लाइपेज है। लाइपेज की मदद से अब यहाँ देखो वो हमारा वसीय अम्ल में परिवर्तित हो जाएगी। वो आप किसमें होगी बेटा, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल में परिवर्तित होगी, ग्लिसरॉल में परिवर्तित होगी। मतलब ये समझो कि यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है कि ये जो रूप आया है ये वसा का साधारण रूप है, पचा हुआ रूप है। ये दोनों भी अभी हमारे सिंपल फॉर्म में या साधारण अवस्था में परिवर्तित नहीं हुए हैं।
तो बेटा हमने देखा कि छोटी आंत में पाचन जो है कैसे प्रारंभ होता है। अब हम ये देखने वाले हैं कि छोटी आंत में जो भोजन का पाचन है वो संपूर्ण कैसे होता है। ये लास्ट रहेगा पाचन में टॉपिक। अभी क्या होगा कि जो छोटी आंत होती है उसके अंदर कुछ छोटी छोटी ग्लैंड होती हैं, ग्रंथियां होती हैं, और वहाँ से कुछ रस निकलते हैं, और उन रसों में बेटा क्या होते हैं, एंजाइम होते हैं। वो एंजाइम यहाँ पर भोजन को संपूर्ण रूप से पचा देंगे, है ना बेटा। तो छोटी आंत का खुद का रस होगा, उस रस का नाम होता है सक्कस एंट्रिकस। सक्कस एंट्रिकस बेटा ये छोटी आंत का रस है एक तरह से, और इसमें कुछ एंजाइम मिलने वाले हैं। जैसे एक एंजाइम इसमें मिलेगा पेप्टिडेज। तो पेप्टिडेज क्या करेगा, मैंने बताया था कि पेप्टोन्स का नाम आया था अभी कि जो प्रोटीन्स होते हैं वो पेप्टोन्स में या पेप्टाइड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो एक एंजाइम जो मिलने वाला है इस सक्कस एंट्रिकस में, उसका नाम है पेप्टिडेज। तो पेप्टिडेज बेटा मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ नाम ही, क्योंकि एक ही बात है इंग्लिश और हिंदी में यहाँ पर। तो पेप्टिडेज क्या करने वाला है, इस पेप्टोन्स को परिवर्तित करेगा बेटा किसमें, अमीनो अम्ल में। और ये क्या हो गया है, मतलब अमीनो अम्ल मैंने बताया था कि प्रोटीन की साधारण अवस्था होती है, इसका मतलब प्रोटीन का पाचन यहाँ पर आकर संपूर्ण हो गया है। इसी तरीके से बेटा मैं क्या बताऊंगा आपको, अगर आपने खाए अनाज खाए हैं, आपने अनाज में जो शर्करा मिलती है उसको बोलते हैं माल्टोज। क्या बोलते हैं बेटा उसको, माल्टोज कहते हैं। और अभी मैंने क्या बताया था आपको कि स्टार्च भी माल्टोज में परिवर्तित हो गई थी, है ना। तो अब क्या होगा, माल्टोज पर काम करेगा एक एंजाइम जो मिलेगा सकस एंट्रिकस में, और उस एंजाइम का नाम होता है बेटा माल्टेज, उसका नाम होता है माल्टेज। तो माल्टोज शर्करा है और माल्टेज एंजाइम का नाम है। अब ये माल्टेज इस माल्टोज को परिवर्तित कर देगा बेटा किसमें, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में। अब ग्लूकोज क्या है, carbohydrate की या शर्करा की साधारण अवस्था, मतलब माल्टोज का या स्टार्च का यहाँ पर पाचन क्या हो गया बेटा, संपूर्ण हो गया है। इसी तरीके से अगर आपने चीनी खाई है, चीनी मतलब जो ये दूध में डालकर या चाय में हम मतलब मिलाकर पीते हैं, उस चीनी को बोलते हैं हम सुक्रोज कहा जाता है, है ना बेटा, उस चीनी को बोलते हैं सुक्रोज। अब सुक्रोज पर बेटा काम करेगा एक दूसरा एंजाइम जो मिलेगा सकस एंट्रिकस नामक रस में, और उस एंजाइम का नाम है सुक्रेज। तो बेटा कंफ्यूज नहीं होना है, सुक्रेज जो है, सुक्रेज एंजाइम है, सुक्रोज हमारी शर्करा है। तो सुक्रोज जो है बेटा सुक्रेज की सहायता से परिवर्तित हो जाएगी किसमें, ग्लूकोज में, ग्लूकोज में, और दूसरा क्या होगा, फ्रक्टोज में, है ना बेटा। ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में परिवर्तित हो जाती है, और यही हमारा बेटा क्या होती है, यही साधारण अवस्था होती है हमारा किसकी, सुक्रोज की। अब नेक्स्ट जो आपको देखना है वो ये देखना है कि कुछ हमारा लिपिड वगैरह होते हैं, है ना। जैसे मैं बताया था कि जो वसा थी, तो वसा का पाचन हालांकि पहले भी हो गया था, और यहाँ पर एक एंजाइम मिलेगा लाइपेज, तो लाइपेज फिर यहाँ पर मिलने वाला है, और वो लाइपेज क्या करेगा बेटा, जो हमारा ये इमल्सिफाइड फैट थी, अमल्सीकृत हमारी क्या थी बेटा, वसा थी। उस वसा को फिर वो दोबारा परिवर्तित कर देगा किसमें, उसकी साधारण अवस्था में, और उसी को बोलते हैं हम वसीय अम्ल, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल। तो इस तरीके से ये हमारा यहाँ पर बेटा पाचन यहाँ पर संपूर्ण हो जाता है, ठीक है। तो पाचन जो कि मुंह से प्रारंभ हुआ था और फिर वो फूड पाइप मतलब ईसोफेगस में आया था, ईसोफेगस में कोई पाचन नहीं हुआ था। पेट में हमने देखा प्रोटीन का पाचन प्रारंभ हुआ और फिर हमने छोटी आंत में देखा कि किस तरीके से कौन कौन से भोजन के अवयवों का पाचन होता है। छोटी आंत में आकर वो पाचन बेटा क्या हुआ है, संपूर्ण हो गया है। अब हमें पढ़ना है कि जब भोजन पच जाता है तो फिर उसका क्या होता है। मैंने बताया कि उसका होता है अवशोषण, भोजन का मतलब एब्जॉर्ब करना। अब शरीर उसको जो है अवशोषित कर लेगा, तो हमें पढ़ना है भोजन का अवशोषण। बेटा भोजन का अवशोषण शरीर के किस भाग में होता है, या मैं कहूँगा आहार नलिका के किस भाग में होता है, तो कुछ बच्चे आंसर देंगे शायद बड़ी आंत, जो कि ये गलत बात है, क्योंकि भोजन का अवशोषण भी छोटी आंत में ही होता है। और छोटी आंत के जिस भाग में होगा बेटा उसको क्या बोलेंगे हम, इलियम। मैंने बताया था इलियम क्या होता है, छोटी आंत का अंतिम भाग होता है। तो इलियम में बेटा क्या होगा हमारा अवशोषण, इलियम को हिंदी में भी इलियम ही कहते हैं। अब अवशोषण के लिए क्या होगा, इलियम में बेटा कुछ संरचनाएं होती हैं, उन संरचनाओं को बेटा हम विलाई कहते हैं। ये आपको प्लीज ध्यान रखना है। अगर वो एक है तो उसको विलस कहेंगे, विलस, और अगर बहुत सारी हैं तो उनको बेटा क्या बोलते हैं, विलाई कहते हैं। तो विलाई क्या है, संरचना होती है उंगली के आकार की, जैसे हमारी फिंगर होती है तो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, उंगली के जैसे आकार की संरचनाएं हैं, मतलब कुछ इस प्रकार की बेटा क्या होती हैं, ये संरचनाएं होती हैं। और यहाँ से इनमें से जो हमारी रक्त नलिकाएं हैं जिनको ब्लड कैपिलरी कहा जाता है, तो वो आती हैं। और फिर क्या आता है, भोजन भी आता है, जो पचा हुआ भोजन है, और वो भोजन हमारा किसमें मिल जाता है, रक्त में मिल जाता है। तो इसी को बोलते हैं भोजन का अवशोषण। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि भोजन का अवशोषण इलियम जो हिस्सा है छोटी आंत का उसमें होता है, और भोजन को अवशोषित कौन करता है, उसका नाम है बेटा विलस, या उसको क्या बोलते हैं, विलाई। और भोजन अवशोषित जो होगा, तो एक बात ध्यान रखनी बेटा आपको कि जो भोजन के कौन कौन से पार्ट थे, एक मैंने बताया था अमीनो अम्ल होता है। अमीनो अम्ल किसका था बेटा, प्रोटीन का पार्ट था, है ना, प्रोटीन जब हमारा पच जाता है। और इसी तरीके से मैंने बताया था कि शुगर अगर है या carbohydrate है तो उसका मेन पार्ट क्या होता है, ग्लूकोज होता है, है ना। अमीनो अम्ल और क्या बेटा, ग्लूकोज, ये दोनों को दोनों विलाई के द्वारा किसमें मिल जाते हैं, रक्त में मिल जाते हैं। और बेटा अब जो हमारा बचा वसीय अम्ल, है ना, जो फैट वाला होता है, वसीय अम्ल बचा है, और दूसरा नाम क्या होता है उसका, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल।
तो ये दोनों, ये जो है वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल, बात समझो ध्यान से, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल जो है विलाई के द्वारा एक बेटा दूसरा होता है हमारा लैक्ट्रियल बोलते हैं इसको, लैक्ट्रियल में क्या हो जाता है, मिल जाता है, है ना। और फिर ये बाद में जाके ये भी हमारा क्या हो जाता है, रक्त में मिल जाता है। तो आपको इतना ही ध्यान रखना है, या इसको लैक्ट्रियल भी कहूँगा या कभी कभी मैं इसको लिम्फ भी कहता हूँ, लिम्फ होता है एक चीज़, है ना। तो बेटा ये था हमारा भोजन का अवशोषण। भोजन का अवशोषण हमारा किसके द्वारा होता है, विलाई के द्वारा होता है। लास्ट टॉपिक रहेगा इस मतलब आज के भाग का, उसको बोलते हैं हम भोजन का स्वांगीकरण। स्वांगीकरण का मतलब इंग्लिश में बोलते हैं उसको हम एसिमिलेशन। तो आइए स्वांगीकरण के बारे में बेटा हमें पढ़ना है, भोजन का स्वांगीकरण। देखो स्वांगीकरण का मतलब क्या है, भोजन अवशोषित हो चुका है, अब कहाँ पहुंच गया, फाइनली वो रक्त में पहुंच गया है। अब रक्त जो है उसको शरीर की हर एक कोशिका तक लेकर जाएगा। कोशिका जो है वहां से उस भोजन को ले लेगी जो कि पचा हुआ भोजन था, है ना। तो जब वो भोजन रक्त के द्वारा हर एक कोशिका तक, प्रत्येक कोशिका तक पहुंच जाता है, तो बेटा अब कोशिका उससे क्या करेगी, उससे ऊर्जा प्राप्त करेगी और प्रोटीन का काम क्या होता है, मतलब विकास के लिए, है ना। तो कोशिका अपना विकास करेगी या कोशिका की मरम्मत होगी। तो जब भोजन का उद्देश्य पूरा हो जाता है कोशिका में जाकर, तो उसी को बेटा क्या बोलते हैं हम, स्वांगीकरण कहते हैं। तो ये बेटा हमने आज पोषण का ये सेकंड भाग मैं आपके लिए लेकर आया था। और आपको कैसा लगा ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए, या अपने सुझाव हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। हमारे चैनल को जिसका नाम Blueprint Digital है, आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको हमारी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन मिलते रहें। और बेटा आप ध्यान से पढ़ते रहें प्लीज़, अपना ख्याल रखो। नेक्स्ट हम भाग 3 जो है श्वसन के बारे में बातें करेंगे। ओके बेटा, बाय।